कर लेते हैं यूपी में हो रहे मतदान की, जहाँ पाँचवें चरण के लिए मतदान का समय अब समाप्त हो गया है। अब सिर्फ लाइन में लगे लोग ही अपना वोट डाल सकेंगे। पाँच बजे तक का समय था और पाँच बजे तक की हम बात करें आंकड़ों की तो देखिए पाँच बजे तक करीब चौवन प्रतिशत वोटिंग हुई। बारह जिलों की इकसठ सीटों पर वोटिंग हुई। छह बजे तक का समय था लेकिन पाँच बजे तक के आंकड़े आए हैं। इकसठ सीटों पर मैदान में छह सौ तिरानवे प्रत्याशी थे। वोटिंग के लिए चौदह हजार तीस मतदान केंद्र बनाए गए थे। इकसठ सीटों पर मैदान में करीब छह सौ तिरानवे प्रत्याशी थे। अब वोटिंग का समय खत्म हो चुका है। कई प्रमुख सीटों पर वोटिंग हुई जिस पर नजरें सभी सियासी दलों की है। हम रुख करेंगे स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट आलोक राय जी का, हमारे साथ सीधा लखनऊ से इस वक्त लाइव जुड़ रहे हैं, उनसे हम ज्यादा बातचीत कर लेते हैं। आलोक जी, अब समय खत्म हो गया है वोटिंग का और ये जो वोटिंग परसेंटेज आया है, जो अनुमान लगाया जा रहा था उस मुताबिक तो अभी परसेंटेज नहीं मिला, लेकिन फाइनल आंकड़े अभी परसेंटेज वोटिंग के आना बाकी है। किस तरफ इशारा कर रहे हैं ये?
देखिए बिल्कुल छः बज चुके हैं तो जाहिर सी बात है अब वोटिंग का समय समाप्त हो चुका है, लेकिन वोटिंग वही लोग कर पाएँगे जो पहले से लाइन में लगे होंगे, तो उन लोगों को वोट डालने का मौका मिलेगा। और पाँच बजे तक की अगर बात की जाए इन बारह जिलों की इकसठ विधानसभाओं पर जो वोटिंग हुई है वो तकरीबन चौवन परसेंट के आसपास हुई है। हालाँकि अभी उस हिसाब से ये परसेंटेज नहीं है क्योंकि अभी जो है पूरे आंकड़े सामने नहीं आए हैं, तो जाहिर सी बात है थोड़ी देर बाद यानी कि सात या आठ बजे करीब वो पूरे आंकड़े हमारे सामने होंगे, हमारे पास होंगे। और उम्मीद जैसी जताई जा रही है कि वो 60 से इकसठ बासठ के आसपास होंगे, जैसा कि अभी तक ट्रेंड चलता आया है। हालाँकि एक महत्वपूर्ण ये चरण था जो पांचवा चरण था, जिसमें ये जो इकसठ सीटें थी ये बहुत ही महत्वपूर्ण थी, क्योंकि इसमें एक तो चार ऐसे महत्वपूर्ण जिले हैं जो धार्मिक नाम से हैं, जिनका बड़ा स्थान है, धार्मिक महत्व बहुत बड़ा है, जहाँ पे एक आस्था के बड़े-बड़े केंद्र हैं। अगर बात करें तो अयोध्या था, चित्रकूट था, प्रयागराज या फिर श्रावस्ती। श्रावस्ती जहाँ से भगवान बुद्ध ने शांति का संदेश दिया था, अयोध्या जहाँ एक भव्य श्री राम मंदिर है जो राम नगरी है, इसके अलावा कुंभ के लिए जाने जाने वाला जहाँ कुंभ का आयोजन होता है प्रयागराज, इसके अलावा चित्रकूट जहाँ पर तब एक बड़ा आस्था का केंद्र है। और बीजेपी के लिए ये एक बड़ी लड़ाई थी क्योंकि 2017 में बीजेपी को यहाँ से तकरीबन सैंतालीस सीटें मिली थी और अगर 2012 की विधानसभा चुनाव की बात करें तो तकरीबन इतनी ही सीटें समाजवादी पार्टी के खाते में थी। तो कुल मिलाकर भाजपा के सामने अपना वही प्रदर्शन दोहराने की चुनौती है जो 2017 में था, क्योंकि इसके बाद चुनाव निर्णायक बढ़त की तरफ जाएगा, निर्णायक मोड़ पर जाएगा कि इसके बाद दो चरण और होंगे, एक तीन मार्च को, एक सात मार्च को। तो कुल मिलाकर एक बड़ा ही दिलचस्प और निर्णायक मुकाबला रहा और इसीलिए सबकी धड़कनें बढ़ी हुई थी इस चरण को लेकर के। जी
एक चीज हम ये भी देख रहे हैं आलोक जी, जैसे कि जैसे जैसे अब, अब आखिरी के दो चरण बाकी है, पिछले चार चरणों की हम बात करें, पिछले चरण में मुझे याद आता है लखीमपुर की हम खास तौर पे बात करें तो वोटिंग परसेंटेज काफी तरफ ये इशारा कर रहा था कि परेशानी शायद बीजेपी के लिए हो सकती है, किसानों का मुद्दा वहां पर काफी हावी था। पाँचवें चरण की ऐसी कोई सीट आपने देखी जहां पर वोटिंग परसेंटेज कुछ इशारा कर रहा हो, चाहे विपक्षी पार्टी हो या सत्ताधारी बीजेपी हो?
अभी तक ऐसा कुछ खासकर अगर ऐसा कुछ कहा नहीं जा सकता है, क्योंकि अगर लेकिन दो चीजें जरूर इस चरण में दिख रही हैं कि एक अयोध्या और दूसरा चित्रकूट, यहाँ पर जो है वोटिंग ज्यादा हुई, यानी लोगों में उत्साह बहुत ज्यादा था मतदान को लेकर के, बाकी जगहों पर कुछ कम वोटिंग हो रही थी इसको लेकर के।
हम्म।
जी।
चलिए, बिल्कुल ठीक कहा आपने, लेकिन अब देखना होगा अगले जो दो चरण बाकी हैं वो किस तरफ इशारा करते हैं। लेकिन पांच चरणों की वोटिंग समाप्त हो गई। बहुत शुक्रिया आपका आलोक जी इस खबर पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए। समय समाप्त हो गया है वोटिंग का पांचवें चरण के मतदान के लिए जो आज यूपी के अलग अलग सीटों पर चल रहे थे।